23 दिसंबर को चौधरी चरण सिंह की जयंती मनाई जाती है और चौधरी चरण सिंह के जन्मदिन को हम लोग किसान दिवस के रूप में भी मनाते हैं और किसानों का इन्हें मसीहा भी कहा जाता है और एक नाम भी इन्हें दिया गया था इसके लिए, भारत के किसानों के चैंपियन के रूप में इन्हें जानते हैं लोग। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं और आपको बता दूं कि ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे, उसके बाद देश के प्रधानमंत्री भी रहे और इनके चाहे मुख्यमंत्री के कार्यकाल को देखिए चाहे प्रधानमंत्री के कार्यकाल को देखिए, इन्होंने किसानों को ध्यान में रखते ही काम किया है और इसीलिए आप देखते हैं किसान इनको याद करते हैं। और एक बार आप लोग उत्तर प्रदेश को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश आपको दिखाई दे रहा है और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में आप देखें तो बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। आठ राज्यों से और एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा लगती है उत्तर प्रदेश की। और आप लोगों को याद होना चाहिए, राजनीति की दृष्टि से भी उत्तर प्रदेश काफी महत्वपूर्ण है और ऐसा माना जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर निकलता है, क्योंकि यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 403 सीटें आपको देखने को मिलेंगी, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं और लोकसभा में 80 सीटें हैं। 80 सीटें आप लोग समझ रहे हैं लोकसभा की, तो 80 सीटें हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग चौधरी चरण सिंह की बात करें तो इनकी जयंती को 23 दिसंबर को देश भर में राष्ट्रीय किसान दिवस या किसान दिवस के रूप में मनाते हैं और यह दिवस समाज में किसानों के योगदान और देश के समग्र आर्थिक और सामाजिक विकास के महत्व को समझने के लिए नागरिकों के बीच जागरूकता को बढ़ावा देने हेतु मनाया जाता है। और सरकार का उद्देश्य कृषि पर वाद विवाद और सेमिनार जैसी विभिन्न गतिविधियों का आयोजन करके देश भर के किसानों को प्रोत्साहन करना भी है। आप देखिए हमारे देश के किसानों की हालत कितनी बुरी बनी हुई है, जो दूसरों का पेट भरते हैं। आप देखिए कि हर मौसम में मार खाते हैं, कभी बरसात ज़्यादा हो जाती है, कभी सूखा पड़ जाती है, कभी आप देखते हैं कि किसी और आपदा से आप देखते हैं उनकी फसल बर्बाद हो जाती है। और आए दिन आप लोग सुनते रहते हैं कि इतने किसानों ने आत्महत्या की है। तो उन्हीं को, उन्हीं की स्थिति को सुधारने के लिए इन्होंने कई कदम उठाए। अगर हम लोग चौधरी चरण सिंह के जन्म की बात करें तो आप देखेंगे इनका जन्म 23 दिसंबर 1902 को उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के नूरपुर में होता है और वह 28 जुलाई उन्नीस से आप देखेंगे 14 जनवरी 1980 तक भारत के प्रधानमंत्री के पद पर रहे। इनके अगर हम लोग पदों की बात करें तो आप देखेंगे इनकी शिक्षा की बात करें तो आगरा विश्वविद्यालय से पढ़ाई लिखाई पूरी करते हैं और उसके बाद आप देखेंगे कि ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े रहते हैं उन्नीस सौ सड़सठ तक। फिर आप देखें भारतीय लोक दल बनाते हैं और एक फिर आप देखते हैं ये जनता पार्टी में जुड़ जा, जुड़ जाते हैं, जनता पार्टी सेकुलर में जुड़ जाते हैं। और इनकी अगर आप देखें तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने पांचवें मुख्यमंत्री के रूप में काम किया 18 फरवरी 1970 से 1 अक्टूबर 1970 तक। फिर आप देखेंगे कि एक बार और इन्होंने काम किया था उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ, दो बार मुख्यमंत्री रहे हैं उत्तर प्रदेश के। फिर आप देखेंगे होम मिनिस्टर रहते हैं, गृह मंत्री देश के रहते हैं और 24 मार्च 1977 से 1 जुलाई 1980 तक, 1978 तक, और 1980 नहीं माफ करिए 1978 तक। फिर आप देखिए वित्त मंत्री भी रहते हैं 24 जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी से 16 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी तक। भारत के तीसरे उप प्रधानमंत्री भी रहते हैं 24 जनवरी उन्नीस सौ उन्यासी से 16 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी तक और 28 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी से 14 जनवरी 1980 तक भारत के पांचवें प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने काम किया था। ग्रामीण और कृषि विकास के समर्थक होने के नाते उन्होंने भारत में योजना में योजना के केंद्र में कृषि को रखने के लिए निरंतर प्रयास भी किए। पूरे देश में किसानों के उत्थान और कृषि के विकास की दिशा में उनके काम के लिए उन्हें चैंपियन ऑफ इंडियाज पीजेंट्स उपनाम दिया गया था। और आप देखिए कि उन्होंने साहूकारों से किसानों को राहत देने के लिए ऋण मोचन विधेयक उन्नीस सौ उनतालीस के निर्माण और उनसे अंतिम रूप देने में अग्रणी भूमिका निभाई। क्योंकि आप देखिए साहूकारों की अगर जाल में किसान फंस जाता है एक बार तो आप देखते हैं वो बर्बाद हो जाता है, वो उनसे कभी निकल नहीं पाता है। क्योंकि आप देखते हैं साहूकारों का ब्याज कितना हाई होता है। उन्होंने भूमि जोत अधिनियम 1960 को लाने में महत्वपूर्ण भूमिका लगाई और जिसका उद्देश्य पूरे राज्य में भूमि जोत की सीमा को कम करना था ताकि इसे एक समान बनाया जा सके। उन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ में कांग्रेस छोड़ दी और अपनी स्वतंत्र पार्टी भारतीय लोक दल का स्थापना की थी। दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, एक बार भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं। वह जमींदारों का उन्मूलन, कोऑपरेटिव फार्मिंग एक्ट रेड, भारत की गरीबी उसका समाधान, किसान स्वामित्व या श्रमिकों के लिए भूमि, श्रमिकों के विभाजन की रोकथाम सहित prevention of division of holdings below a certain minimum जैसी कई पुस्तकों और पुस्तिकाओं के लेखक भी रहे। इन्होंने किताबें भी लिखी हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं कि किसकी है, चौधरी चरण सिंह की। और देखिए इस तरह का कोई भी व्यक्ति हो, वो कोई भी प्रधानमंत्री पद पर हो या किसी और पद पर हो, समाज के लिए उसने अगर कोई काम किया है तो उसके बारे में आप लोगों को एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए, ठीक है।